नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल study ITI skills के एक और नए वीडियो में। हमारे पिछले वीडियो में हमने जाना कि semiconductor मटेरियल जैसे कि जर्मेनियम या सिलिकॉन में किसी अन्य पदार्थ की अशुद्धि मिलाकर उसे P-TYPE या N-TYPE semiconductor में बदला जा सकता है। P-TYPE semiconductor में विद्युत का प्रवाह होल्स के कारण होता है, इसलिए इसमें प्रवाहित होने वाली करंट को हम होल करंट भी कहते हैं। इसी तरह से N-TYPE semiconductor में विद्युत का प्रवाह इलेक्ट्रॉन के द्वारा होता है, इसलिए इसे हम इलेक्ट्रॉन करंट कहते हैं। इन सभी की डिटेल्ड स्टडी हमने हमारे पिछले वीडियो में की है, तो आप वो वीडियो जरूर देख लें ताकि आपको आज का टॉपिक भी अच्छी तरह से क्लियर हो सके। जब P-TYPE semiconductor एवं N-TYPE semiconductor को आपस में जोड़ा जाता है तो इनके मिलने से बनने वाले जंक्शन या ज्वाइंट को पीएन जंक्शन कहते हैं। पीएन जंक्शन को Diode भी कहा जाता है। आज के वीडियो में हम इसी Diode की डिटेल्ड स्टडी करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। Diode एक electronic device है जिसको P-TYPE एवं N-TYPE semiconductor को आपस में मिलाकर बनाया जाता है। इसके बाद इस डिवाइस को एक आवरण में बंद कर दिया जाता है। इसमें P साइड एवं N साइड पर दो टर्मिनल भी प्रयोग किए जाते हैं। P साइड पर लगे हुए टर्मिनल को एनोड एवं N साइड पर लगे हुए टर्मिनल को कैथोड कहते हैं। यहां पर एनोड पॉजिटिव टर्मिनल होता है एवं कैथोड नेगेटिव टर्मिनल होता है। एनोड एवं कैथोड की पहचान के लिए Diode में कैथोड की साइड पर कोई पत्ती, रिंग या कोई निशान बना दिया जाता है। इलेक्ट्रिकल सर्किट में Diode को इस चिन्ह के द्वारा प्रदर्शित करते हैं, जिसमें एक ट्रायंगल होता है एवं इसके शीर्ष पर एक वर्टिकल लाइन होती है। ट्रायंगल का बेस एनोड यानी पॉजिटिव टर्मिनल एवं यह लाइन कैथोड यानी नेगेटिव टर्मिनल को प्रदर्शित करती है। Diode से विद्युत का प्रवाह इस बात पर निर्भर करता है कि Diode को बैटरी से किस प्रकार से जोड़ा गया है। जब Diode के P साइड यानी एनोड को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा जाता है तो Diode में से विद्युत का प्रवाह होता है। इसे हम forward bias कहते हैं। और यदि Diode के नेगेटिव साइड यानी कि कैथोड यानी N साइड को यदि बैटरी टर्मिनल से जोड़ दिया जाए तो इस स्थिति में Diode में से विद्युत का प्रवाह नहीं होता एवं इस कंडीशन को हम reverse biasing कहते हैं। आइए जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है, यानी कि Diode में से केवल एक ही दिशा में विद्युत का प्रवाह क्यों होता है। जैसा कि हम जानते हैं कि P-TYPE semiconductor में होल्स होते हैं। ये होल्स एक्सेप्टर होते हैं, यानी कि ये होल इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं।
इसी तरह से एन टाइप semiconductor में फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं जो कि डोनर होते हैं, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं। जब पी टाइप एवं एन टाइप सेमीकंडक्टरों को आपस में मिलाकर पी एन जंक्शन बनाया जाता है तो इनकी जंक्शन लाइन के आसपास एन टाइप semiconductor से कुछ इलेक्ट्रॉन जंप करते हैं एवं पी टाइप semiconductors में जाकर होल्स की जगह को भर देते हैं, जिससे जंक्शन लाइन के आसपास का पी टाइप semiconductor का क्षेत्र आंशिक रूप से नेगेटिवली चार्ज हो जाता है एवं एन टाइप semiconductor का यह क्षेत्र आंशिक रूप से पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है। जंक्शन लाइन के आसपास की इस जगह को हम डिप्लेशन लेयर कहते हैं। जब इस Diode को किसी बैटरी के साथ forward bias में जोड़ा जाता है तो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर आकर्षित करता है एवं इस डिप्लेशन लेयर से इलेक्ट्रॉन बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल की ओर चलते हैं। इसी समय बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल इलेक्ट्रॉन्स को प्रतिकर्षित भी करता है, जिससे कि Diode के एन साइड पर डिप्लेशन लेयर से होते हुए इलेक्ट्रॉन बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल की ओर चलते हैं और इस सर्किट में विद्युत का प्रवाह होने लगता है। अब बात करते हैं reverse biasing की, जहां पर कि Diode का एन साइड बैटरी के पॉजिटिव साइड से जुड़ा हुआ है। इस समय बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल इलेक्ट्रॉन्स को आकर्षित करता है एवं बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल जो कि एन साइड से जुड़ा हुआ है होल्स को आकर्षित करता है। ऐसा होने से डिप्लेशन लेयर की चौड़ाई बढ़ जाती है। डिप्लेशन लेयर की चौड़ाई बढ़ने से इसमें से इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो संभव नहीं हो पाता। इसीलिए Diode forward biasing यानी किसी एक दिशा में तो विद्युत का प्रवाह होने देता है, लेकिन की विपरीत दिशा यानी reverse biasing में विद्युत का प्रवाह नहीं होने देता। आइए अब जानते हैं डायोड्स के प्रकार के बारे में। पहला Diode है साधारण Diode यानी P N junction diode. अभी हमने जिस Diode की स्टडी की है उसे ही P N junction diode कहते हैं। P N junction diode यानी साधारण Diode का प्रयोग मुख्यतः रेक्टिफायर्स के निर्माण में होता है। रेक्टिफायर वे डिवाइस होते हैं जो कि एसी धारा को डीसी धारा में कन्वर्ट करते हैं। दूसरा Diode है Light Emitting Diode, जिसे शॉर्ट में LED भी कहते हैं। इन Diode में से विद्युत धारा प्रवाहित होने पर यह प्रकाश उत्सर्जित करते हैं। इन Diode का निर्माण मुख्य रूप से गैलियम फास्फाइड एवं आर्सेनिक फास्फाइड के द्वारा किया जाता है। Light Emitting Diode का प्रयोग मुख्य रूप से घड़ियों, साइन बोर्ड, कैलकुलेटर, मोबाइल इत्यादि में किया जाता है। तीसरा Diode है photo diode. Photo diode पर जब लाइट या प्रकाश की किरणें पड़ती हैं तो इसमें से विद्युत धारा उत्पन्न होती है। Photo diode का प्रयोग मुख्य रूप से सोलर सेल्स में, कंप्यूटर टेप्स एवं पंच कार्डों को पढ़ने में एवं लाइट से कंट्रोल होने वाले स्विच बनाने में किया जाता है। अगला Diode है Schottky Diode. इस Diode में वोल्टेज ड्रॉप बहुत कम होता है एवं इसका प्रयोग भी रेक्टिफायर के निर्माण में होता है। अगला Diode है zener diode. यह Diode एक स्थिर रेफरेंस वोल्टेज प्रदान करता है, इसलिए zener diode का प्रयोग पावर सप्लाई में एक स्थिर और रेफरेंस वोल्टेज प्रदान करने के लिए किया जाता है।
अगला Diode है tunnel diode. जब वोल्टेज बढ़ाने पर भी करंट का प्रवाह कम होता है तो इसे हम नेगेटिव रेजिस्टेंस इफेक्ट या टनल इफेक्ट कहते हैं। टनलिंग इफेक्ट पर आधारित Diode tunnel diode कहलाते हैं। tunnel diode का प्रयोग मुख्य रूप से माइक्रोवेव सर्किट में किया जाता है। अगला Diode है varactor diode. Varactor diode एक ऐसा Diode है जिसका प्रयोग संधारित्र यानी कैपेसिटर की तरह किया जाता है, यानी कि varactor diode का प्रयोग चार्ज को स्टोर करने में किया जाता है। varactor diode का प्रयोग मुख्य रूप से वोल्टेज कंट्रोल्ड ऑसिलेटर्स में होता है। इनके अलावा भी बहुत सारे Diode हैं जैसे कि लेजर Diode, एवेलेंस Diode इत्यादि। वैसे देखा जाए तो Diode electronics का एक बहुत बड़ा और डिटेल्ड टॉपिक है, लेकिन यहां पर हमने कुछ बेसिक्स की स्टडी की है जो कि iti की अलाइड ट्रेड के लिए जरूरी है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करके शेयर जरूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।